Dosto aj ke es video ka topic hai running capacitor and starting capacitor mein antar. दोस्तों running capacitor kya hota hai aur starting capacitor kya hota hai, dono ka use kahan kahan par hota hai, आज के इस वीडियो में समझेंगे और जानेंगे कि running capacitor और starting capacitor का यूज़ क्यों किया जाता है, इसका काम क्या होता है अलग अलग। दोस्तों चलिए शुरू कर लेते हैं बगैर टाइम वेस्ट किए। दोस्तों running capacitor जो होता है वो नॉर्मली यूज किया जाता है मोटर में, और जो starting capacitor होता है वो नॉर्मली यूज किया जाता है पंखे में, fan में। अब दोस्तों starting capacitor का ही क्यों यूज़ करते हैं पंखे में और running capacitor का यूज़ क्यों करते हैं मोटर में? दोस्तों किसी किसी मोटर में running capacitor और starting capacitor दोनों लगे होते हैं, लेकिन दोनों का वर्क अलग अलग होता है, लेकिन दोनों की जो function होता है, दोनों की जो खासियत होती है, प्रॉपर्टी होती है, वो दोनों की एक ही होती है। मतलब running capacitor भी विद्युत धारा को स्टोर करता है और starting capacitor भी विद्युत धारा को स्टोर करता है, लेकिन दोनों का यूज अलग अलग होता है, दोनों का काम अलग अलग होता है। दोस्तों running capacitor और starting capacitor, starting capacitor जो होता है वो पंखे में यूज करते हैं और running capacitor motor में यूज करते हैं। अब दोस्तों बात आती है कि starting capacitor का काम क्या होता है। दोस्तों जो नॉर्मली जो सिंगल फेस के पंखे होते हैं, फ़ैन होते हैं हमारे जो घरों में यूज होते हैं, उनमें starting capacitor लगा होता है। वहाँ पर दोस्तों हम running capacitor भी लगा सकते हैं, लेकिन वहाँ पर running capacitor नहीं लगाएंगे, वहाँ पर हमको starting capacitor ही लगाना पड़ेगा। दोस्तों starting capacitor इसलिए लगाते हैं क्योंकि starting capacitor की जो कैपेसिटी होती है, क्षमता होती है विद्युत धारा को स्टोर करने की, वो ज़्यादा होती है running capacitor के मुकाबले। दोस्तों जो running capacitor होता है, जो उसका माइक्रोफैराड होता है वो कम होता है starting capacitor के मुकाबले। जैसे कि अगर किसी भी मोटर में starting capacitor भी लगा हुआ है और running capacitor भी लगा हुआ है, अब उसका जो माइक्रोफैराड की जो कैपेसिटी होगी, जो वैल्यू होगी, वो उससे कम होगी। अगर किसी भी मोटर में starting capacitor मान लीजिए पंद्रह माइक्रोफैराड का लगा हुआ है, तो running capacitor की जो वैल्यू होगी वो आठ माइक्रोफैराड की होगी। ठीक है दोस्तों, कहीं कहीं पर आपने देखा होगा कि किसी किसी पंखे में जो माइक्रोफैराड जो लिखा होता है वो कहीं कहीं पर ऐसा लिखा होता है और कहीं कहीं पर ऐसा लिखा होता है। दोनों चीज़ें एक ही हैं, आप कंफ्यूज मत होइएगा। माइक्रोफैराड हम इसे ऐसे भी लिख सकते हैं और ऐसे भी लिख सकते हैं। अलग अलग कंपनी का स्टैंडर्ड अलग अलग होता है, वो अलग अलग नाम से इसको लिखते हैं, लेकिन दोनों का मतलब एक ही होता है। दोनों को हम इसी हिसाब से लिख सकते हैं, दोनों ही सही हैं। अब दोस्तों स्टार्टिंग टार्क जो होता है मोटर का वो कम होता है। मतलब अगर किसी भी मोटर में अगर capacitor का यूज नहीं कर रहे हैं, नहीं लगा रहे हैं, तो उसमें हमिंग की आवाज़ आएगी। ठीक है, हमिंग की। दोस्तों आप कभी प्रैक्टिकल करके देखिएगा, आप पंखे में capacitor हटा दीजिएगा और तब फिर पंखे को ऑन करिएगा तो पंखा हमारा चलेगा नहीं, अगर चलेगा भी तो बहुत धीमे चलेगा, लेकिन उसमें हमिंग की आवाज़ आएगी। वो हमिंग की आवाज़ इसलिए आ रही है क्योंकि उसको पूरी पावर नहीं मिल रही है। तो पूरी पावर कौन देता है पंखे को? Capacitor देता है। Capacitor क्या होता है कि starting capacitor motor का स्टार्टिंग टार्क बढ़ा देता है। मतलब अगर कोई भी सिंगल फेस की पंखा है तो जो वो सेल्फ स्टार्ट नहीं होता है, सेल्फ स्टार्ट नहीं होता है, उसको एक अतिरिक्त पावर की ज़रूरत पड़ती है। वैसे तो जो सिंगल फेस का पंखा होता है वो सिंगल फेस से ही चालू होता है, अगर हम उसमें सिंगल फेस सप्लाई देंगे तभी वो चलेगा, लेकिन उसमें एक्चुअली में दो फेस की ज़रूरत पड़ती है, टू फेस की। अब दोस्तों क्यों, अगर जैसे कि अगर आप पंखे में capacitor हटा देंगे तो पंखा चलेगा नहीं, पंखे में हमिंग की आवाज़ आएगी। तो पंखा हमारा चलता कैसे है? capacitor की सहायता से। अगर capacitor में विद्युत धारा का स्टोर नहीं होगा तो अगर capacitor हमारा ख़राब भी है ना तब भी हमारा पंखा चलेगा नहीं, धीमे धीमे घूमेगा। अगर capacitor पूरी तरीके से डेड है तो पंखा हमारा चलेगा ही नहीं, उसमें हमिंग की आवाज़ आएगी। और पंखा अगर कंटिन्यूस अगर आप ऐसे ही उसको चलाते रहे तो पंखा जल जाएगा, कुछ समय बाद जल जाएगा। अगर मान लीजिए आपने पंखे को ऑन किया और आपने उसको एक घंटा डेढ़ घंटा तक अगर आप पंखे को चालू रखे या capacitor आपका नहीं लगा हुआ या फिर वीक हो चुका है तो पंखा की जो बाइंडिंग है वो जल जाएगी, वो ओवर हीट हो जाएगी। ओवर हीट होने से जो उसका इंसुलेशन होगा वो वीक हो जाएगा। तो मेनली जो starting capacitor होता है वो पंखे की बाइंडिंग को स्टार्टिंग टार्क देता, प्रोवाइड करता है कि पंखा एक बार में स्टार्ट हो जाए, उसको हाई पावर की जरूरत पड़ती है। अब पंखा सेल्फ स्टार्ट तो होता नहीं है, तो यही जो starting capacitor होता है ये पंखे को हाई टार्क देता है। अब वो दोस्तों कैसे, क्योंकि जो एक starting capacitor है ये एनर्जी को स्टोर कर लेता है अपने आप में। दोनों ही capacitor एनर्जी को स्टोर करते हैं, running capacitor भी और starting capacitor भी। लेकिन जो starting capacitor होता है वो एनर्जी को कुछ ज़्यादा समय तक स्टोर कर लेता है, ज़्यादा पावर स्टोर कर लेता है। और लेकिन जो इसकी टाइमिंग होती है वो बहुत कम होती है starting capacitor की। Starting capacitor को अगर आपने पंखे में जोड़ रखा है और जब आप इसको स्विच ऑन करेंगे तो यह मुश्किल से 10 से 5 सेकेंड के लिए ही ये धारा को प्रोवाइड करेगा। जैसे ही पंखा हमारा रनिंग स्पीड में आ जाएगा तुरंत ये डिस्चार्ज हो जाता है। फिर अगर आप capacitor को हटा भी लेंगे तब भी आपका पंखा चलता रहेगा, क्योंकि ये इसको काम ही है starting capacitor, मतलब किसी भी मोटर को स्टार्ट करना, इसको स्टार्टिंग टार्क को बढ़ाना। अब दोस्तों running capacitor क्या होता है, starting capacitor आप समझ गए कि पंखे को स्टार्ट करने के लिए, पंखे को स्टार्टिंग टार्क देने के लिए पंखा स्टार्ट हो गया। अब capacitor को आप हटा लेंगे तो पंखा हमारा चलता रहेगा। लेकिन जो running capacitor होता है, सपोज मान लीजिए कि एग्जाम्पल है कि यह कोई एक मोटर है, यहाँ पर ये हमारा मोटर है। दोस्तों मोटर में आप देखे होंगे कि एक दो capacitor लगे होते हैं। तो दोस्तों दोनों capacitor एक ही नहीं होते हैं, एक रनिंग होता है एक स्टार्टिंग होता है। Starting capacitor क्या होता है कि मोटर को स्टार्ट करने के लिए, और जो running capacitor होता है वो उस पावर को मेंटेन रखना कि अगर वोल्टेज कम हो रहा है या फिर ज़्यादा हो रहा है तो उस वोल्टेज को, उस धारा को मेंटेन रखना। और इसकी जो running capacitor की जो विद्युत धारा को स्टोर करता है उसकी जो लाइफ होती है वो ज़्यादा होती है, ये कंटिन्यूसली इसको स्टोर किया रहता है। सपोज मान लीजिए कि ये हमारा जो मोटर है वो 220 वोल्ट से चल रहा है। अब यहाँ पर हमने 220 वोल्ट यहाँ पे दे दिया इसको, ठीक है।
220 वोल्ट दे दिया। अब अगर किसी कारणवश वोल्टेज में फ्लक्चुएशन हुआ, यहाँ पर 220 की वोल्ट की बजाय 200 वोल्ट आ गया या फिर 190 वोल्ट आ गया, तो ये क्या करेगा कि इस वोल्टेज को मेंटेन रखेगा, क्योंकि ऑलरेडी ये capacitor जो होता है उसका जो फंक्शन होता है ये विद्युत धारा को स्टोर किए रहता है। लेकिन जो starting capacitor होता है ये कुछ समय बाद डिस्चार्ज हो जाता है। मतलब जैसे मैंने आपको यहाँ बताया कि 10 से 5 सेकंड के लिए ये पंखे को जैसे ही स्टार्ट कर देगा तुरंत ये डिस्चार्ज हो जाएगा। अब फिर इसको जब दोबारा आप पंखे को बंद कर देंगे तो फिर ये दोबारा चार्ज होगा और फिर ये पंखे को स्टार्ट कर देगा। बस इतना इसका काम होता है कि पंखे को स्टार्ट कर दे। लेकिन जो हमारा running capacitor होता है ये विद्युत धारा को स्टोर किया रहता है, इसकी स्टोर करने की क्षमता ज़्यादा होती है starting capacitor के मुकाबले। अब अगर यहाँ पर वोल्टेज कम आ रहा है, 220 वोल्ट के बजाय 190 वोल्ट आ रहा है, तो यह वोल्टेज को मेंटेन रखेगा और कंटिन्यूसली चलाता रहेगा, मोटर की स्पीड कम नहीं होगी। तो इसका काम ही है कि मोटर को रनिंग कराए रखना, मोटर हमारा हमेशा कंटिन्यू चलता रहे। अगर इस वोल्टेज कम भी हो रहा है या फिर ज़्यादा हो रहा है तो ये वोल्टेज को मेंटेन रखेगा और हमारे मोटर की स्पीड कम नहीं होगी। अब दोस्तों यहाँ पर running capacitor और starting capacitor दोनों क्यों लगाते हैं, क्योंकि पंखा हमारा होता है 70 वाट का नॉर्मली और जो हमारा मोटर होता है वो हाफ एच पी या फिर एक एच पी का होता है। अब एक एच पी में सात सौ छियालीस वाट होते हैं, तो इसको एक्स्ट्रा पावर की ज़रूरत पड़ेगी। तो जो capacitor motor में लगता है उसकी वैल्यू ज़्यादा होती है और जो इस running capacitor लगा होता है उसकी वैल्यू कम होती है। लेकिन starting capacitor धारा को कुछ सेकेंड के लिए स्टोर रखता है, मोटर को स्टार्ट कर देगा, बस वो काम उसका ख़त्म। अब running capacitor जो होता है वो कंटिन्यूसली स्टेबल रहता है, इसकी जो धारा रहती है वो स्टेबल रहती है, मोटर को कंटिन्यूसली चलाए रखने के लिए ये काम करता है। running capacitor इसलिए लगाते हैं। तो दोस्तों अगर आपसे इंटरव्यू में पूछा जा रहा है कि running capacitor और starting capacitor क्यों लगाते हैं, तो आप इसका जवाब दे सकते हैं कि running capacitor जो होता है यह मोटर को कंटिन्यूसली मेंटेन रखता है, जो उसकी धारा होती है इसको मेंटेन रखता है। अगर वोल्टेज कम हो रहा है या फिर ज़्यादा हो रहा है तो यह मोटर की स्पीड कम नहीं होने देगा और वोल्टेज कम होने के कारण मोटर की वाइंडिंग चलेगी नहीं, क्योंकि यह एक्स्ट्रा विद्युत धारा देता है किसी भी मोटर को। लेकिन आप मोटर में ही लगाएंगे running capacitor को, पंखे में running capacitor आप नहीं लगाएंगे, क्योंकि।